मंत्री जी 130 से 140 एरपोर्ट है सिर्फ आपके पास सीमा को तै क्यों नहीं करते हैं आप निचले सीमा को क्यों तै करते हैं सबसे ज़्यादे आवस्टे कि देखिए नीजी एरलाइंस पूरी हाथी हो चुकी है वह सभापती महुत है उसको लगता है कि हम पर कोई अंकूस नहीं है मैं जो चाहूँगा जब चाहूँगा जिस हाल में चाहूँगा जिस परस्तिती में चाहूँगा मैं करूँगा बड़े बड़े लोगों से मुलाकात उसकी होती है उनको लगता है कि हम पर कभी भी कोई अंकूस नहीं होगा कोई कारण क्यों नहीं बताता कि चार बज़ है उसके लिए कोई व्यवस्था कर रहे हैं और जो पहले तो मैं मानिय मंत्री जी 130 140 एयरपोर्ट मानिय मंत्री मोड है मंत्री जी 130 140 एयरपोर्ट है फिर आपके पास और 330 मिलियन अमिर्का के पास जनसंख्या है 5442 एयरपोर्ट है और हमारे बराबर में ही चेना की जनसंख्या है जहां पर 500 से उपर एयरपोर्ट है दूसरी तरफ हमारी एकनोमी 80 करोर लोगों को आप 5 किलों अनाज देते हैं और लगबाग 95 परतिसर्द मों के पास लैप्टॉप कंप्यूटर नहीं है टू वैकिल नहीं है और बिलोग पवर्टी लें 92 परतिसर्द लोग हैं आप जहाज को आम आदमी और विभिन जगों पर ले जाना चाहते हैं लेकिन 41 परतिसर्द आपका ही रिपोर्ट है 41 परतिसर्द किराये में विर्धी होती है एक आप उपड़ी सीमा को तै क्यों नहीं करते हैं आप निचले सीमा को क्यों तै करते हैं सलैब निर्दारत आप क्यों नहीं करते हैं आप इस पर फोकस नहीं करते हैं एक प्राधिकरन बनाएए जो किसी भी किमत पर वो निगरान करें और समय समय पर ओडिट होना नीजी एरलाइंस का सबसे ज़्यादे आवस्टेकर देखिए नीजी एरलाइंस पूरी हाथी हो चुकी है वह सभापती बहुत है उसको लगता है कि हम पर कोई अंकूस नहीं है मैं जो चाहूंगा जब चाहूंगा जिस हाल में चाहूंगा ज में कि जैसे मेरा दो तीन फर इस्भिया है की आप टिकट को देखिए हर चार-पांच मिनट के बाद जैसे कोई पारव आता है मेरे यहां जितने परवैं यहां मजदूर हमारे हों से जिस चीज का रम नमी हो तब आप देखिएगा तो आपको मिलेगा भाड़ा बर गया जब हम कहीं बाहर प्रियेटन के लिए जाना चाहेंगे या इनी किया भी साका पट्नम या गोवा या किसी भी प्रियेटन के स्थर पर हम जाना चाहेंगे तो तीस हजार से कभी भी कम की ट कारण क्यों नहीं बताता कि चार बजए चार मिनट के पहले टिकट का ये किम्मत था और ठीक पाथ मिनट के बार टिकट तीस हजार ये आकिर टिकट के कारण क्या होगे एक तो आपको ये बताना चाहिए कि आप कारण बताईए कि टिकट का फेर क्यों बढ़ गया पाथ मिन कार को एदिए देना आप बैक को लोटा दिजिए आपका यह फिलेन ले जाने को तेयार नहीं तो पैसा ले कर ते हैं तो फिर पैसा क्यों लेते हैं जब हम एयरपोर्ट जाते हैं जी हम आर वाय हो या जिसका भी हो थी 150 रुपिय का समुछा खाना इतना महगा है कि मिडिल क्लास जो काम करके बाहर से विदेशों से आते हैं और वो घर जाना चाहते हैं किसी भी घटना के कारण नहीं जा पाता है चौती चीज़ जब कोई कैंसर, ब्रेन ट्यूमर, हार्ट, लीवर का इलाज है जो below of poverty lane है, उनके पास air ambulance नहीं है वो दिल्ली आने के लिए या कहीं बड़े सहर जाने के लिए उनके पास क्या सुधा है तो आप क्या ऐसे below of poverty lane जिसको जो cancer, जो संकर्मन बिमारी से परिसान है क्या उसके लिए कोई ऐसी बेवस्ता, आप करेंगे कि 4000 या 5000 एक fixation कर दीजिए कितना में वो जाएगा, चौती चीज़ जो बच्चे below of poverty लेने, जो बाहर exam देने के लिए जाता है जिसके पास train का ticket नहीं मिल पाता है, वो जल्दी बाजी में है क्या उसके लिए कोई मानक होगा, उस बच्चे के लिए जो इस state से दूसरे state जाता है क्या वो भी 30,000 में ले करके जाएगा, क्या ले जाने की स्थिती होगी इसलिए अंतिम में मेरा आग्रा यह है, कि आप plane को बढाने की बात करते हैं लेकिन उस पर कोई भजट आपका है ही नहीं, आप भजट देने रहे हैं बिहार में जैसे पुर्निया की बात हमारे मित्र ने भी की लगातार मेरी बादशीत, उस पर मैं आप से कुछ नहीं को होगा मेरा एक आग्रा है कि पूर्णिया में जैसे आपने एरफोर्स है एरफोर्स का है वहाँ पर चैना का वार्ज वहाँ होता था वहाँ बहुत ही अंडरग्राउंड है पीएम जाते हैं वही रहते हैं छोटा छोटा प्लेन शुरू भी हुआ था क्यों नहीं हम पूर्णिया में यह चीजों को बना कर हमारा जो सबसे बड़ी चीज़ है उसमें है कि आप na को बना बना पूर याइं को पूरा टिम्नल पुरता प्रटा बना और जो जमीन यदी आपको कम हो रहा है तो ततकाल बाद में उसको अधिजान करें में बना करके आप एरफोर्स पर आप पुर्णिया एरपोर्ट को चाहिए दूसरा चीज पटना इंटरनेशनल एरपोर्ट की बात लगा तार उट रही है ही दस सालों से लगवग साथ सालों से पटता है एर्पोर्ट बने कौन बना रहा है कौन कंपनी बना रहा है कभ तक वो पूरा और यह नहीं होगा दरभंगा के भी यही इस्टिती है दरभंगा हम सबसे जाधे रवेन्यू देते हैं लेकिन दर भंगा में अभी तक अटल भ्य में एक पुर्णिया एरफोर्स ट्रेनिंग सेंटर एर जो बत्तों के लिए हमारा आगरा आप चेक दिमांड है मेरा कि आप इसको करें दूसरा चीज़ मेरा लास्ट है वजूर मैं लास्ट कर रहा हूं मैं लास्ट कर रहा हूं मेरा आप से इलडिगो मेरा अगरा जो प्लेन दिवालिया हो गया गो क्या सरकार दिवालिया कोई एर क्राफ्ट जो है उसके लिए कोई वेवस्था कर रहे है और जो इन्डीगो है या कोई ऐसी प्लेन है नमस्कार मैं हूँ एहमत अगर आप कोई वीडियो पसंद आया तो लाइक करें शेयर करें और हाँ सस्क्राइब करना न भूलें धन्यवाद